अप्षूर हो जाते हैं वो जिनकी हस्ती बदनाम होती है कट जाती है जिनकी मनजिलें गुमनाम होती है नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम लाएं हैं आपको संघर्षों के देश अफगानिस्तान में जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना संघर्षों का देश अफगानिस्तान या अफगान इसलामिक गनराज जंबू दीप का एक देश है यह दक्षणी मद्धी एशिया में स्तित है जो चारों और से जमीन से घिरा हुआ है प्राया इसकी गिंती मद्धी एशिया के देशों में होती है पर देश में लगातार चल रहे संघर्षों ने इसे कभी मद्धी पूर्व तो कभी दक्षिन एशिया से जोड़ दिया है तो अगर आपका मन बन जाए या कभी दोस्तों के साथ प्लैन बन जाए अफगानिस्तान घुमने का तो कहां कहां आप जा सकते हैं ये जानकारी आपको इस वीडियो के जरिये मिलेगी तो वीडियो के खत्फ होने तक हमारे साथ बने रहें अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिस न करें हाँ तो हम थे अफगानिस्तान में अफगानिस्तान में प्रवेश के लिए वीजा के साथ वैधिय पासपोर्ट आवश्यक है अफगान दूतावासों के बीच सालाना 15,000 से 20,000 परेटक वीजा जारी करते हैं 2014 में साहसिक यात्राओं के लिए बुकिंग्स अफगानिस्तान में दोगनी हो गई थी 1999 में संयुक्त राश्ट्र ने काबूल में रहने की दैनिक लागत 70 US डॉलर का अनुमान लगाया अफगानिस्तान में चार अंतरराष्ट्री होई अड़े हैं जिनमें हामित करजई अंतरराष्ट्री हवायड़ा, मजारे शरीफ अंतरराष्ट्री हवायड़ा, कंधार अंतरराष्ट्री हवायड़ा और हैरात अंतरराष्ट्री हवायड़ा शामिल हैं। पूरे देश में इसके कई छोटे हवायड़े भी हैं। तो बात करते हैं काबुल की काबुल अफगानिस्तान का सबसे बड़ा शहर है ये देश के पूरी भाग में इस्तित है 2019 में अनुमान के मुताबिक काबुल की आबादी 5.26 मिलियन है जिसमें अफगानिस्तान के सभी प्रमुग जातिय समू शामिल है तीवर शहरी करण ने काबुल को दुनिया का पाँचवा सबसे बड़ा शहर बना दिया था परेटक काबुल में कई पारकों और अन्यस्थानों पर जा सकते हैं गाजी स्टेडियम अकसर फुटबॉल मैच होस्ट करता है स्टेडियम के बगल में स्केटिस्तान नामक एक इंडोर स्केटिंग ग्राउन है शहर के विभिन नहिसों में दो इंडोर वाटर पार्क और कई स्नूकर और बिलियर्ट्स कलब भी हैं और इसी लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं अफगानिस्तान का राश्ट्रिय संग्रहाले शहर के दक्षिन पूर्वी हिस्से में दारुल अमन पैलेस के बगल में स्तित है अफगानिस्तान का राश्ट्रिय संग्रहाले संग्रहाले का संग्रह पहले मध्धेशिया में सबसे महत्वपून था जिसमें एक लाग से अधिक आइटम्स कई शताब्दियों तक रखे गए थे 1992 में ग्रह युद्ध होने के साथ संग्रहाले को कई बार लूटा गया था जिसके परिणाम सुरूप एक लाग वस्तूओं के प्रदर्शन पर सतर प्रतीशत का नुक्सान हुआ था 2007 के बाद से कई अंतरराश्टिय संग्रटनों ने 8000 से अधिक कलाकरतियों को पुनर प्राप्त करने में मदद की है और हाल ही में जर्मनी से चूना पत्तर की मूर्ती है 2012 में लगभग 843 कलाकरतियों को युनाटेट किंग्डम ने लौटा दिया और अब बात करते हैं कांधार की कांधार अफगानिस्तान के दूसरे सबसे बड़े शहर में गिना जाता है लगभग 5.5 लाख लोगों की आबादी के साथ कांधार देश के दक्षिन में अरगंडम नदी पर 1100 मीटर या यू कहें लगभग 3300 फीट की उचाई पर इस्तित है या कांधार प्रांथ की राजधानी है और लोग कांधार नामक बड़े सांसकतिक शेत्र का केंदर भी है 1709 में मीरवाइज होटक ने इस प्रांथ को एक स्वतंत्र राजधी बना दिया और कांधार को होटक वंश की राजधानी में बदल दिया 1747 में दुर्रानी राजवंश के संस्थापक एहमेच शाह दुर्रानी ने कांधार को अफगान सामराजी की राजधानी बनाया एहमेच शाह दुर्रानी का मगबरा शेहर के केंदर में स्थित है जिसमें दुर्रानी के पीतल के हेलमेट और अन्य व्यक्तिकत सामान भी है दुर्रानी के मगबरे के सामने कलार का तीर्थ है जिसमें इसलामी दुनिया के सबसे मूल्यवान अवशेश है जो कि पोखारा के अमीर मुराद बेग द्वारा एहमेशा दुर्रानी को दिया गया था पवित्र क्लॉक को बंद रखा जाता है केवल किसी बड़े संकट के समय ही उसे बाहर निकाला जाता है और अब बात करते हैं हैरात की हैरात अफगानिस्तान का तीसरा सबसे बड़ा शहर है इसकी आबादी लगभग 4,36,000 है और देश के पश्चिम भाग में हरी नदी के उपजाओ घाटी में स्थित हैरात प्रान्थ की राजधानी के रूप में कारी करता है यह कांधार, काबुल और मजारे शरीफ के साथ राजमार्क या यू कहें एक रिंग रोट से जुड़ा हुआ है और अब सबसे आखिर में बात करते हैं बैंडे आमिर नेशनल पार्क की बैंडे आमिर राश्ट्रियोध्यान अफगानिस्तान के बामियान प्रांत में स्थित है बामियान जो प्रांत की राजधानी है उसमें कई आधुनिक होटिल है बामियान का बुद्धस्तल भी इसी प्रांत में स्थित है कुछ लोग skiing trip के लिए सर्दियों में बामियान आते हैं तो दोस्तों आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे like करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें दनिवाद